नवनिवाचित पार्षदों में पाँचवीं से बारहवीं तक की शिक्षा पाने वाले बहुमत में 250 में से 126 विजेताओं की शैक्षणिक योग्यता इसी दायरे में। 16 ग्रेजुएट या विशेष संवाददाता, नई दिल्ली एमसीडी चुनाव के इक्यावन प्रतिशत विजेता उम्मीदवारों ने उवी से बारहवीं तक की पढ़ाई की है। वहीं 116 विजेताओं की शैक्षणिक योग्यता ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट या फिर इससे ज़्यादा है। एमसीडी चुनाव की 250 सीटों में से 134 वॉर्ड आम आदमी पार्टी और 104 वॉर्ड बीजेपी के नाम रहे हैं। कांग्रेस के 9 उम्मीदवार तो 3 निर्दलीय उम्मीदवारों ने सीटें जीती हैं। चार प्रत्याशियों न जीते हुए 120 डिप्लोमा किया है। सिर्फ दो अपने एफिडेविट में लोग अशिक्षित अपनी शिक्षा पाँचवीं से उम्मीदवारों ने अपने बारहवीं पास तक बताई है, यानी ऐसे उम्मीदवार करीब इक्यावन प्रतिशत हैं। 116 उम्मीदवारों के पास ग्रेजुएशन या अपने पार्षदों का जाने प्रोफाइल। एनबीटी नजरिया चौंतीस प्रतिशत जीतने वाले नेता युवा हैं, तिरपन दशमलव छः यानी एक सौ चौंतीस कैंडिडेट महिलाएं जीत कर आई हैं, सत्रह करोड़ से ज़्यादा संपत्ति है। साउथ ईस्ट जिले के श्रीनिवासपुरी से जीते बीजेपी के राजपाल सिंह के पास इससे ऊपर की क्वालिफिकेशन है। जीतने और बीस ग्रेजुएट प्रोफेशनल सभी पार्टियों के वाले चार उम्मीदवारों ने डिप्लोमा लिया है। जीतने वाले अट्ठाईस उम्मीदवार पोस्ट ग्रेजुएट हैं और और सिर्फ दो उम्मीदवार अशिक्षित हैं। सिर्फ एक विजेता ने पीएचडी की है और चार ने डिप्लोमा। वहीं दो कैंडिडेट के एफिडेविट में उनकी शिक्षा साफ नहीं लिखी है। बारह कैंडिडेट हैं। इकतीस विजेताओं ने क्लास दस पास की कैंडिडेट हैं जिन्होंने पीएचडी की है, पेशे है और अट्ठावन विजेताओं ने बारहवीं तक की से वो असिस्टेंट प्रोफेसर विजिटिंग पढ़ाई पूरी की है। सड़सठ उम्मीदवार ग्रेजुएट हैं, हैं। जीतने वालों में कई शिक्षक। रिटायर्ड ईस्ट पटेल नगर से जीती आम आदमी पार्टी की उम्मीदवार शैली ओब्रॉय इकलौती उवी पास हैं तो 25 कैंडिडेट धरवी पास सड़सठ प्रतिशत यानी एक सौ सड़सठ विजेता कैंडिडेट करोड़पति हैं। सेपति है बाजार सीताराम हजार रुपये मात्र की सबसे कम वोट से आम आदमी पार्टी से जीती राफिया माहिर के पास शिक्षक, वकील और बिजनेस के पेशे में हैं, कई हाउसवाइफ भी हैं। सुल्तानपुरी अवार्ड से जीतने वाली बॉबी शिक्षित नहीं हैं, वो खुद का काम करती हैं। पार्षदों की पढ़ाई लिखाई के आंकड़े दिलचस्प है। हालांकि यह आंकड़े डिग्री और मार्कशीट पर आधारित हैं। किसी जनप्रतिनिधि के ज्ञान और नेतृत्व क्षमता का पता उसकी डिग्री से नहीं चलता, इसका पता चलता है उसकी ईमानदार नीयत और लोगों के प्रति संवेदना से। एमसीडी से जुड़ी बाकी बातें तो उन्हें ट्रेनिंग से भी सिखाई जा सकती हैं। सीखने की ललक और संवेदनशीलता संस्कारों से मिलती है। उसका समीक्षा में पाया है कि जीतने वाले चौंतीस प्रतिशत नेता युवा हैं, इनकी उम्र इक्कीस से चालीस तक है। वहीं छियासठ प्रतिशत यानी एक सौ चौंसठ जीतने वाले उम्मीदवार इकतालीस से सत्तर साल की उम्र के बीच में हैं। तिरपन दशमलव छः प्रतिशत यानी एक सौ चौंतीस कैंडिडेट महिलाएं हैं। पिछले साल यह आंकड़ा बावन प्रतिशत था। इस बार जीतने वाली इकलौती एक ट्रांसजेंडर कैंडिडेट है बॉबी, जो आम आदमी पार्टी से सुल्तानपुरी अवार्ड जीती, इससे ऊपर है। एडीआर ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि एक सौ सड़सठ विजेता कैंडिडेट यानी सड़सठ प्रतिशत करोड़पति हैं। जीतने वाले बीजेपी के एक सौ चार कैंडिडेट की औसत संपत्ति पाँच दशमलव दो नौ करोड़ है। एक सौ बत्तीस आप कैंडिडेट की औसत संपत्ति तीन दशमलव पाँच छः करोड़ है।
आंकड़े न मिलने की वजह से दो आप विजेताओं को एसोसिएशन ने छोड़ा है। नौ कांग्रेस कैंडिडेट की संपत्ति चार दशमलव शून्य नौ करोड़ और तीन निर्दलीय कैंडिडेट की संपत्ति पाँच दशमलव पाँच तीन करोड़ है। साउथ ईस्ट जिले के श्रीनिवासपुरी से जीते बीजेपी के राजपाल सिंह के पास सैंतालीस करोड़ से ज़्यादा, सुभाष नगर से आपसे जीती मंजू सेतिया के पास बयालीस करोड़ से ज़्यादा और पश्चिम विहार से बीजेपी के विनीत वोहरा की सैंतीस करोड़ से ज़्यादा की संपत्ति है। दूसरी ओर बाजार सीताराम वार्ड से आम आदमी पार्टी से जीती राफिया माहिर के पास सबसे कम चौंसठ हजार रुपये, सीआर पार्क बोर्ड से आशु ठाकरे के पास एक दशमलव एक पाँच लाख और रोहताश नगर से जीती आप नेता शिवानी पांचाल के पास एक दशमलव दो तीन लाख रुपये की संपत्ति है। इसके अलावा एसोसिएशन ने अपनी समीक्षा में पाया है कि जीतने वाले सात प्रतिशत कैंडिडेट पर क्रिमिनल केस हैं, इनमें उन्नीस कैंडिडेट पर गंभीर क्रिमिनल केस हैं।